भारती सिनातन संस्कृती में गौमाता को शद्धा, प्रेम और वास्यले का प्रतीक माना गया है भगवाल श्रीकृष्ण एवं गौमाता भी एक दूसरे की पहचान है किन्तु आधुनी काल में हमारी गौमाता को ना जाने कितनी कठनाईयों और दर्दनाक स्थितियों से जूजना पड़ रहा है नतिजितन गौमाता की देखरेख, सेवा और इलाज न होने के कारण गौमाता तमाम पीड़ा दायक बिमारियों से ग्रस्त हो रही है क्या है कोई उनको प्रेम करने वाला, उनका दर्द बाटने वाला अब ये नंदी साला कुले से एक अजार की तैदात हो जाएगी हमारे भाई हैं सरी रादा क्रिशन गोसाला के नाम से गोसाला चलाते हैं बहुत बड़े सोसलिस्ट हैं और समाज के सहयोग से अपने सहयोग से दिन रात एक करके दवों की सेवा करना और साथ में जो नंदी घूमते हैं उन नंदीयों की भी यहाँ पे ठीक से परवरिस हो उसको लेके किनोंने संकल्प लिया और आज वो संकल्प पूरा हो रहा है आपको जितनी जूरत हो खुले दिल से ऐलान है एसे हमने देखो किसी से मांगा नहीं आस तक ना कभी हम काड़ भी देने गई अपने कापी नहीं लेके गई वीजे जैन जी मोके पे हैं जो दिल से देना चाहें बिल्कुल जैन आप भाई भी है आपके मैंने काप पी जो मर्जी है बर्दोस में हमने बरेंगे बिल्कुल लास्ट कॉस्चिन है क्योंकि आज बहुत बड़ा कारिया आपने कि अनन्दी शालागर बाद को साथी साथ जो के शेना के लिए जो देश की रक्सा कर रही है हमारी उनके लिए बलड डोनेशन केम्प लगा यह तो सबसे बड़ा सुबा के साली दिना इस गौउसाला में एक सेना के लिए बलड डोनेशन केम्प लगाया गाया और सभी साथियों ने आज मेरा उमीद है कि पाणिपद में नंबर वन में आप तक के जितने डोनेशन हुए है सबसे नंबर वन पे आज ये गुशाला काईगा और गोवगतों को बदाई दूंगा पहले सबसे पहले कि उन्होंने ऐसा अच्छा कार्या किया है और मेरा को लगता है कि 2022 का साल जाते ही रहते एक भी गवमाता सड़क पे ने रहेगी पाणी पत में इसके लिए गोवगत परियास कर रहे हैं और हरियाना सरकार के ओर से नई बाल ढहंडा जी भी आये हुए थे हमारे संजब आठिया एंपी साब के स्कुत्र भी आये हुए हैं गो सिवायो क्या चेर्मेन के नाथते मैं भी आया हूँ हम सभी का भी परियास है कि गवमाता कही भी पूरे हरियाना में सडकों पे ना रहे